TARGET with Alok के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म से मैं पंडित अमरेश भट्ट आप सभी सम्मानित छात्र छात्राओं का हार्दिक अभिनंदन करता हूँ। मेरे प्यारे उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती बोर्ड के दरोगा के शुभेच्छुओं, आप लोगों के लिए आज हम प्रश्नोत्तरी के रूप में 40 प्रश्नों की श्रृंखला को लेकर के आए हैं। आप इसको अपने विवेक के आधार पर इसका उत्तर दीजिएगा और स्वयं एनालिसिस करिएगा कि आप कितना क्वेश्चंस कर पा रहे हैं। प्रयास किए हैं कि आपको अच्छे क्वेश्चंस लिए जाएँ ताकि वो एग्जाम ओरिएंटेड रहें या एग्जाम में पूछने की संभावना वह रहे। तो आइए चलते हैं हम लोग अपने प्रश्नोत्तरी श्रृंखला पर और इस प्रश्नोत्तरी श्रृंखला को हम लोग देखते हैं। पहला ही क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पर है, वाच्य कितने प्रकार के होते हैं? आपको पता है कि व्याकरण में वाच्य भी दिया गया है और वाच्य जो होते हैं वो कितने प्रकार के होते हैं आपके सामने विकल्प है। वाच्य तीन प्रकार के होते हैं। इसमें कौन-कौन से वाच्य होते हैं? कर्तृवाच्य होता है, कर्मवाच्य होता है और भाववाच्य होता है। ये तीन प्रकार के हमारे क्या होते हैं? वाच्य होते हैं। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ हम बढ़ते हैं और क्वेश्चंस नंबर दो पर हम आपसे रूबरू होते हैं। तो क्वेश्चन नंबर दो, दो नंबर उत्तर क्या कहता है इसको देखिए। आए महंत बसंत में अलंकार है, यानी ये पंक्ति है आए महंत बसंत, यानी इस पंक्ति में आपको अलंकार बताना है कि कौन सा अलंकार है। आपको विकल्प में अनुप्रास अलंकार, यमक अलंकार, उपमा अलंकार, मानवीकरण अलंकार, ये चार प्रकार के अलंकार का नाम दिया गया है और इसमें आपको बताना है। आप देखिए आए महंत बसंत, जब किसी प्रकृति की तुलना या किसी प्रकृति का वर्णन मानवीय रूप में किया जाता है तो वहां पर मानवीकरण अलंकार होता है। तो मानवीकरण अलंकार आए महंत बसंत, यानी महंत किस तरीके से आ रहे हैं, बसंत के रूप में आ रहे हैं, यानी प्रकृति का वर्णन जो है बसंत के आगमन, यानी बसंत के आगमन महंत जिस प्रकार से महंत आते हैं उस प्रकार से रूप में प्रदर्शित किया गया है, इसलिए यहाँ पर कौन सा अलंकार हो जाएगा? मानवीकरण अलंकार हो जाएगा। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ हम बढ़ते हैं और क्वेश्चंस नंबर तीन पर हम आते हैं। तीन नंबर क्वेश्चंस क्या कहते हैं इसको देखें। महाकवि देव, ये महाकवि देव हैं। देव ने किसको संचारी भाव स्वीकार करते हैं, यानी स्वीकार किए हैं? देव किसको संचारी भाव स्वीकार किए हैं? आप ये जानते हैं संचारी भावों की संख्या कितनी होती है? तैंतीस होती है, जो रसों में होता है। अब इसमें कह रहे हैं देव ने किसको संचारी भाव स्वीकार किया है, तो चकपकाहट एक है, एक छल है, शांत है और वीर है। तो इसमें किसको किया है? देव ने छल को चौंतीसवां संचारी भाव स्वीकार करते हैं। चौंतीसवां संचारी भाव क्या ये स्वीकार करते हैं? कौन से? यह देव ने। ठीक है, इसलिए इसका उत्तर कौन सा हो जाता है? बी हो जाता है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ हम बढ़ते हैं और क्वेश्चन नंबर चार को देखते हैं। कहते हैं क्वेश्चन नंबर चार क्या कहता है? कहता है कौन सा वाक्य सकर्मक क्रिया का उदाहरण है? यानी आपको ये बताना है कि कौन सा वाक्य जो है इस सकर्मक क्रिया का उदाहरण है। तो आप देखेंगे क्रियाओं में रचना के आधार पर क्रियाओं को दो भागों में विभाजित किया गया है। ठीक है, पहला जो विभाजन है वह एक सकर्मक है, एक सकर्मक क्रिया है, और दूसरा जो है वह अकर्मक क्रिया है। ठीक है, सकर्मक और अकर्मक क्रिया दो प्रकार की क्रियाएं हैं। अब ये कह रहे हैं कि कौन सा वाक्य सकर्मक क्रिया का उदाहरण है, यानी आपको सकर्मक क्रिया आपसे पूछा गया है। चार विकल्प दिए गए हैं। जिस वाक्य में या जिस क्रिया में, जिस वाक्य में कर्म उपस्थित होते हैं उसे हम सकर्मक क्रिया कहते हैं, और जिसमें कर्म उपस्थित नहीं होते हैं उसे हम अकर्मक क्रिया कहते हैं। ये एक सामान्य परिभाषा होता है। अब यहाँ पर देखिए रश्मि सोती है, इसमें कोई आपको कर्म की आवश्यकता नहीं है, ना ही कर्म इसमें है, इसलिए यह क्या है? गलत, यानी यह अकर्मक क्रिया के उदाहरण है। ठीक है, घोड़ा तेज दौड़ता है, दौड़ना क्रिया है और क्रिया की विशेषता ये तेज है, तो क्रिया विशेषण हो गया, यानी इसमें भी नहीं है और ये भी अकर्मक क्रिया के ही उदाहरण हो जाते हैं।
अशोक पीता है, यहाँ पीना जो है, ये पीता है, पीता क्रिया ही सकर्मक है, इसलिए यह क्या है, वाक्य किसका है, सकर्मक क्रिया का उदाहरण होता है। अतः वाक्य जो है, अशोक पीता है, सही हो जाएगा। मुन्नी हंसती है, हंसना क्रिया ही अकर्मक है, इसलिए ये भी अकर्मक क्रिया के आपके उदाहरण होते हैं। तो आप इसमें सकर्मक क्रिया का वाक्य पूछा है, यानी उदाहरण पूछा है, तो अतः आपके वाक्य सी हो जाते हैं। ये थोड़ा सा डीपली में आपको पढ़ना पड़ेगा, तब जाकर के ये चीजें क्लियर हो जाएँगी। तो इसके बारे में मैं ऑलरेडी बताता रहता हूँ क्लास में कैसे होता है। चलिए आगे बढ़ते हैं और अगले क्वेश्चन की तरफ हम बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर पांच। पांच कहता है, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द द्वंद्व समास का उदाहरण नहीं है? सही विकल्प का चयन करिए। मैं हमेशा जब भी मैं टेस्ट लेता हूं तो ये बोलता रहता हूं या क्लास में भी ये बताता रहता हूं कि जब भी नहीं आता है तो उसको बॉक्स में बंद कर दिया जाता है ताकि स्पष्ट हो सके क्वेश्चंस। तो कौन सा वाक्य द्वंद्व समास का उदाहरण नहीं है, तो आपको बताना है द्वंद्व समास का उदाहरण नहीं है। तो द्वंद्व समास में क्या होते हैं, दोनों पद प्रधान होते हैं और यहाँ पर घर बाहर में भी है, धर्माधर्म में भी है, हरिशंकर में भी है और ये दिन दिन में नहीं है। दिन दिन किसका उदाहरण है? यह अव्ययी भाव समास का ये उदाहरण होता है। जब एक ही शब्द की पुनरावृत्ति हो जाती है या द्वित्व हो जाते हैं तो वहाँ पर अव्ययी भाव समास हो जाता है। अतः पाँच का उत्तर आपका हो जाता है बी हो जाता है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं और क्वेश्चन नंबर छह को देखते हैं। छह नंबर क्या क्वेश्चन कहता है, रस के अंगों की संख्या कितनी है? आपके रस के कितने अंग होते हैं? तो रस के चार अंग होते हैं। रस के कितने अंग होते हैं? चार अंग होते हैं। इसमें आपके अनुभाव होते हैं, विभाव होते हैं, संचारी भाव होते हैं और अस्थाई भाव होते हैं। यही आपके कितने अंग होते हैं? चार अंग होते हैं। अतः आपके उत्तर भी सही हो जाते हैं। चलिए अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं और प्रश्न नंबर सात। सात नंबर का उत्तर कहता है, मुझे चाँद चाहिए के रचनाकार कौन है? आप ये देखते होंगे एसआई में रचनाओं से रिलेटेड प्रश्न पूछे जाते हैं, तो मैं कुछ रचनाओं से भी आपको लिया हूँ, क्वेश्चंस लिया हूँ। इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं और ये आपसे पूछे जाते हैं और पूछे जाएँगे। मुझे चाँद चाहिए कि रचनाकार कौन है? सुरेंद्र वर्मा जी हैं, इनको हिंदी साहित्य अकादमी का पुरस्कार मिला हुआ है, इस पर मुझे चाँद चाहिए पर। तो इसके, इसका उत्तर क्या हो गया? बी हो जाते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन हम बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर आठ। क्वेश्चन नंबर आठ भी रचना से रिलेटेड है। आषाढ़ का एक दिन नामक नाटक है, आषाढ़ का एक दिन एक नाटक है। इसके रचयिता कौन होते हैं? तो इसके रचयिता मोहन राकेश जी होते हैं, आषाढ़ का एक दिन। चलिए अगले प्रश्न पर हम बढ़ते हैं और अगला प्रश्न हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर नौ। ये भी आपकी रचनाओं से ही रिलेटेड है। संस्कृत के चार अध्याय किसकी रचना है? तो संस्कृत के चार अध्याय ये किसकी रचना होती है? रामधारी सिंह दिनकर की ये रचना होती है। इनका पूरा नाम रामधारी सिंह दिनकर है। रामधारी सिंह दिनकर की ये रचना होती है। यानी क्वेश्चन नंबर नौ का उत्तर क्या हो जाता है? यह डी हो जाता है। ठीक है, चलिए अगले प्रश्न की तरफ हम बढ़ते हैं। देखिए बहुत ज्यादा मेरा ये सेंस नहीं रहता है कि टाइम को किल किया जाए। आप प्रश्न देखिए, प्रश्न का उत्तर दीजिए, जो संभव हो सकता है वो मैं आपको व्याख्या कर दे रहा हूं। आगे बढ़ते हैं और अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर दस। दस नंबर कहते हैं, खरबूजे को देखकर खरबूजा रंग बदलता है, लोकोक्ति का अर्थ है। खरबूजे को देखकर खरबूजा रंग बदलता है, ये एक लोकोक्ति है अथवा कहावतें भी लोकोक्तियों को कहा जाता है। इसमें आपको चार विकल्पों में एक उत्तर लगाना है। संगत का प्रभाव अवश्य पड़ता है, प्रयत्न ज्यादा पर लाभ, कपटपूर्ण व्यवहार, किए का फल का भोगना पड़ता है। नहीं, इसका उत्तर क्या होगा? संगत का प्रभाव अवश्य पड़ता है, इसलिए <coughs> संगति जो होनी चाहिए वो हमेशा श्रेष्ठ होनी चाहिए, यानी संगति जो है कुसंगति नहीं होनी चाहिए। जैसा आप संगति करेंगे वैसा ही आप आगे बढ़ते हुए चलेंगे। इसलिए खरबूजे को देखकर खरबूजा रंग बदलता है, संगत का प्रभाव अवश्य पड़ता है। चलिए अगले क्वेश्चन पर हम बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 11 पर बढ़ते हैं और 11 नंबर का क्वेश्चन क्या कहता है? 11 नंबर क्वेश्चन कहता है, हिंदी को संविधान द्वारा राजभाषा के रूप में कब मनाया गया?
क्वेश्चन नंबर ग्यारह, यानी ये बोल रहे हैं हिंदी को संविधान द्वारा राजभाषा के रूप में कब मान्यता प्रदान की गई, यानी संविधान सभा द्वारा कब इसको मान्यता प्रदान की गई है। तो आपको पता है 14 सितंबर उन्नीस सौ उनचास को हिंदी को क्या बनाया गया है, राजभाषा संविधान के भाग 17 के अंतर्गत अनुच्छेद यानी आर्टिकल तीन सौ तिरालीस से लेकर तीन सौ तिरालीस ए से लेकर के तीन सौ, तीन सौ पचपन तक या तीन सौ चौवन तक, ये तीन सौ तिरालीस से तीन सौ चौवन तक है। और एक इसी से रिलेटेड तीन सौ चौवन में ही एक क्लाज बढ़ाया गया है जिसको आप 355 तो तीन सौ तिरालीस से 355 कहिए, 355 तक ये अपनाया गया है। ठीक है, 14 सितंबर उन्नीस सौ उनचास को। चलिए अगले क्वेश्चन पर हम बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 12। 12 नंबर का उत्तर कहते हैं, छंद शास्त्र में चरण के निश्चित गति के ठहराव को कहते हैं। यानी जो छंद शास्त्र है इसमें जो चरण होता है, प्रथम चरण, द्वितीय चरण, तृतीय चरण और चतुर्थ चरण, इसमें जो ठहराव होता है उसको हम क्या कहते हैं? तो छंद शास्त्र में चरण के निश्चित गति के ठहराव को हम यति के नाम से जानते हैं और इसका उत्तर क्या हो जाता है? बी हो जाता है। चलिए अगले प्रश्न की तरफ हम बढ़ते हैं और प्रश्न नंबर तेरह। तेरह नंबर का उत्तर ये कहता है, उरस्य व्यंजन के नाम से किसको जाना जाता है? उरस्य व्यंजन, उरस्य व्यंजन के नाम से किसको जाना जाता है? तो उरस्य व्यंजन के नाम से इसमें ह को जाना जाता है। उरस्य को ही काकल्य व्यंजन कहते हैं। उरस्य यानी उरस्य को ही हम इसके अंतर्गत यानी क को भी शामिल किया जाता है और ह को भी शामिल किया जाता है। तो चलिए इसका उत्तर क्या हो गया? ए हो गया। क्वेश्चन नंबर चौदह। चौदह जो क्वेश्चंस है वो आपको संधि से रिलेटेड है। वयोवृद्धि, निरोग एवं पुरस्कार में कौन सी संधि है आपको बताना है कि वयोवृद्ध में कौन सी संधि है, पुरस्कार में कौन सी संधि है और निरोग में कौन सी संधि है। ये तीन शब्द आपके सामने हैं। तो वयः धन वृद्ध क्या होता है? वयः धन वृद्ध क्या होता है? वयोवृद्ध होता है। निहधन रोग क्या होता है? निरोग होता है। ठीक है। और पुरह धनकार क्या होता है? पुरस्कार होता है। ठीक है। अतः ये तीनों किसके हैं? विसर्ग संधि के उदाहरण हैं और इसलिए उत्तर क्या हो जाते हैं? इसके विसर्ग संधि सही हो जाते हैं।
आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन पर, क्वेश्चन नंबर चौदह। चौदह नंबर का उत्तर क्या कहता है कि चौदह नंबर प्रश्न क्या, चौदह नहीं पंद्रह नंबर, कौन सा कथन सही नहीं है? तो मैंने कहा कि जब भी ऐसा आ जाता है तो इसको बॉक्स में बंद कर दीजिए, नहीं है कि बात पूछ रहा है, कौन सा सही नहीं है। व्यंजन का मेल व्यंजन से या स्वर से हो तो व्यंजन संधि, एकदम ऐसा सही बात है। दो वर्णों का मेल हो तो संधि, ये भी बात सही होता है। विसर्ग का मेल स्वर से या व्यंजन से हो तो विसर्ग संधि, ये भी सही है। स्वर का मेल विसर्ग से हो तो विसर्ग संधि नहीं, स्वर का मेल विसर्ग से नहीं बल्कि विसर्ग का मेल स्वर से होता है अथवा व्यंजन से होता है तो उसे हम विसर्ग संधि के नाम से जानते हैं। अतः सही नहीं है या आपका डी आंसर क्या हो जाता है, सही हो जाता है कि ये गलत है। आगे हम बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 16 पर। 16 नंबर का उत्तर आपको देना है, यानी कहते हैं अंडे का सहजादा मुहावरे का क्या अर्थ है। बड़ा ही आसान है, अंडे का सहजादा होना ऐसा बोला जाता है, यानी कमजोर, बिल्कुल असमर्थ, अनपढ़ व्यक्ति नहीं, अनुभवहीन, अंडे का ही वह सहजादा है। जब अंडा ही इतना ही बड़ा, उसी का ये राजा है, सहजादा है, तो कितना अनुभव रहेगा, यानी अनुभवहीन व्यक्ति। चलिए अगले क्वेश्चन पर हम बढ़ते हैं और क्वेश्चन नंबर सत्रह, सत्रह नंबर का उत्तर क्या, छंद शास्त्र में तीन वर्णों के समूह को क्या कहते हैं? जो छंद शास्त्र है इसमें तीन वर्णों का समूह होता है, इस समूह को क्या कहते हैं? तो इस समूह को गण कहते हैं। छंद शास्त्र में तीन वर्णों के समूह को क्या कहा जाता है? गण कहा जाता है। और छंद शास्त्र में गण कितने प्रकार के, यानी आठ प्रकार के होते हैं, या माता राज भान सलगा से आप इसको समझ सकते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर आपके आते हैं अट्ठारह। अट्ठारह नंबर क्या कहते हैं? क्वेश्चन नंबर अट्ठारह, किस किसी वर्ण के उच्चारण में जो समय लगता है उसे कहते हैं, यानी क्वेश्चन नंबर अट्ठारह, किसी वर्ण के उच्चारण में जो समय लगता है, अगर कोई वर्ण है इसके उच्चारण में कुछ समय लग रहा है तो उस जो समय लग रहा है उसको क्या कहा जाता है ये आपको बताना है। तो इसको हम क्या कहते हैं? मात्रा कहते हैं। क्या कहते हैं? मात्रा कहते हैं। तो किसी वर्ण के उच्चारण में जो समय लगता है उसे हम क्या कहते हैं? मात्रा कहते हैं। तो यानी ये आपके उत्तर क्या हो जाते हैं? सही हो जाते हैं।
चलिए क्वेश्चन नंबर हम आते हैं, क्वेश्चन नंबर 19 पर आते हैं। गिरधारी में कौन सा समास है? आपको ये बताना है कि गिरधारी में कौन सा समास है। आपके सामने विकल्प दिए गए हैं और आपको बताना है कि इसमें कौन सा समास हो जाते हैं गिरधारी में। चूंकि आपको ये तो हम नहीं कह सकते हैं कि, लेकिन मैंने लगभग समास को बड़े अस्थायी तौर पे क्लियर मैं किया हूं, इसलिए अपेक्षा भी रहती है कि आप जो है इसको गलतियां न करें या गलतियां होने की संभावना न रहे। आपको इसमें गिरधारी में आसान सा क्वेश्चन है, गिर को धारण करने वाला गिरधारी होते हैं, अर्थात बहुव्रीहि समास कृष्ण होते हैं, यानी ये हो जाते हैं आपके कौन से बहुव्रीहि समास हो जाते हैं। ठीक है, ये रहा क्वेश्चन नंबर 19। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 20 पर बढ़ते हैं। 20 नंबर का उत्तर क्या कहता है? महाप्राण वर्ण का अर्थ है। आपको बताना है कि महाप्राण वर्ण का क्या अर्थ होता है। तो महाप्राण वर्णों का क्या अर्थ होगा? महाप्राण यानी एक अल्प प्राण होता है और एक महाप्राण होता है। तो अल्प प्राण और महाप्राण में हमेशा ये होता है कि जब भी उच्चारण अवधि यानी श्वास की जो जब हम उच्चारण करते हैं तो श्वास अवधि होती है, और उच्चारण में जब श्वास की मात्रा कम लगती है तो उसे हम अल्प प्राण, वायु की मात्रा या प्राणों की मात्रा कम लगती है तो उसे हम अल्प प्राण, और जब अधिक लगती है तो उसे हम महाप्राण कहते हैं। तो यही है महाप्राण का वर्ण। महाप्राण वर्ण का अर्थ क्या होता है? तो जिसके उच्चारण में श्वास समय अधिक लगे उसे हम क्या कहते हैं? महाप्राण कहते हैं। ठीक है, ये हो गया आपका 20 नंबर का क्वेश्चन हो गया। हम जो है आपको 20 नंबर तक आए और ये यानी हमारा आधा पड़ाव हो जाता है। इस आधे पड़ाव में थोड़ी सी इंफॉर्मेशन भी है कि अभी जो है हमारी प्रक्रिया चल रही, इस प्रक्रिया में आप सभी लोग शामिल हैं तो आप आमंत्रित हैं, जैसे आपको सुविधा लगे उस प्रकार से आप अपना काम कर लीजिए। और ये बेहतरीन होता है कि कम से कम किसी बहाने किसी रूप में आपकी पढ़ाई जो है वो चलती रहती है। हाँ, slow but sure wins the race, ये हम नहीं कह रहे हैं कि कंटिन्यू चल रही है। इस समय संस्थान आपका बंद है और बंद में भी ये लोग, हम लोग जो है आपको ये रिकॉर्डिंग करके कि आपकी पढ़ाई कम से कम कुछ नहीं तो कुछ चलती रहे, ये बेटर है। इस समय जो महामारी का दौर है, इस महामारी में जितना हो सकता है प्रयास हम लोग की, हम लोगों का उतना हो रहा है कि आप लोगों को कम से रिदम तो आप लोगों का बना रहे। प्रॉपर तरीके से हम पूर्णतः क्लास नहीं दे पा रहे हैं, आपको इन्फॉर्म किया गया है, लेकिन प्रयास से हो रहा है कुछ कुछ न कुछ आपको आ, क्लास जाते रहें ताकि आपकी, आपके भी कुछ मनोबल हाई रहें। और कभी भी आप अपने मनोबल को हाई रखिएगा, ऊंचा रखिएगा। मन के हारे हार है, मन के जीते जीत, यानी मन में अपने उत्साह रखिएगा, प्रोत्साहन हमेशा रखिएगा और ईश्वर से प्रार्थना करिए, सब कुछ सही हो जाएगा। ठीक है, तो आइए चलिए हम अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर हम 21 पर आते हैं और 21 नंबर का क्वेश्चन क्या कहते हैं, काकल वर्ण होते हैं। अभी इसके पहले भी मैंने आपसे इसको बताया, काकल वर्ण जो होते हैं ये ह होते हैं। काकल को ही हम उरश भी कहते हैं, ठीक है, यानी इसको हम उरश के नाम से भी जानते हैं। इसमें क एवं ह को शामिल किया जाता है। तो चलिए इसके उत्तर पर हमने चर्चा कर दिया, ये उत्तर इसके सही होते हैं। क्वेश्चंस नंबर हम 22 पर आते हैं और 22 नंबर का क्वेश्चंस कहता है कवि का स्त्रीलिंग क्या होगा। ये हमेशा मैंने देखा है कि आपको वर्तनी शुद्धिकरण में भी इसके बड़े योगदान होते हैं, यानी इस वर्तनी शुद्धिकरण का यहाँ लिंग के रूप में पूछा गया है, कवि का स्त्रीलिंग वर्तनी शुद्धिकरण में भी ये पूछा जाता है। तो कवि का स्त्रीलिंग कवयित्री होता है, ठीक है, आपको कभी वर्तनी शुद्धिकरण का भी मिलता है, वहां पर भी आप ध्यान दीजिएगा। चलिए आगे हम बढ़ते हैं और अगले क्वेश्चंस की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 23 पर हम काम करते हैं। फल शब्द का पर्यायवाची शब्द है, यानी फल शब्द का पर्यायवाची एक फल एक शब्द है, इसका आपको पर्यायवाची बताना होता है। तो फल शब्द का पर्यायवाची क्या है? तो फल का फरेब, फड़ी, परिणाम, फिराक नहीं, फल का कहते हैं हमारा फल बहुत ही अच्छा मिला, यानी परिणाम बहुत ही अच्छा हुआ, ठीक है। तो आपका फल शब्द का पर्यायवाची क्या होता है? परिणाम होता है। अगले क्वेश्चंस की तरफ हम रुख करते हैं और क्वेश्चंस नंबर हम किस पर आते हैं? 24 पर आते हैं।
चौबीस नंबर का उत्तर क्या कहता है, इसको आप लोग देखिए। अपव्यय यानी अपव्यय जिसको कहते हैं, शब्द का विलोम क्या होगा? अपव्यय मतलब होता है अनायास खर्च करने वाला, फिजूल खर्च करने वाला, उसे हम कहते हैं अपव्यय कहते हैं। और जब हम उसको जानबूझकर यानी कंजूस टाइप में हम कहीं खर्च ही नहीं करें, कम खर्च करें, तो उसे हम कहते हैं मितव्यय कहते हैं या मितव्यय कहते हैं। ठीक है, तो अपव्यय क्या, विलोम क्या होता है? मितव्यय होता है। ठीक है, अब अगले क्वेश्चन की तरफ हम बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 25। 25 के उत्तर आपसे अपेक्षित हैं। गोधूम शब्द का तद्भव शब्द है, यानी गोधूम एक शब्द है, इसका आपको तद्भव रूप पूछा गया है कि इसका तद्भव रूप क्या होगा। तो आपको बताना है कि गोधूम का तद्भव क्या होगा। तो गोधूम का तद्भव गोधूम है तो यानी गेहूं है, आप ध्यान रखिएगा, गाय न लगा दीजिएगा और गोधन ना लगा दीजिए, ना ही गोबर लगाइएगा। ये क्या है, गेहूं का क्या होता है, गोधूम होता है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं और अगले प्रश्न की तरफ हम रुख करते हैं। क्वेश्चन नंबर हम 26 पर आते हैं। 26 नंबर का उत्तर क्या है, तन्मय में कौन संधि है? आपको बताना है। तन्मय शब्द है और तन्मय शब्द में आपको संधि बतानी है। तो तन्मय में आपकी संधि होती है व्यंजन संधि, विसर्ग, स्वर और कोई नहीं। तो तन्मय में आपकी व्यंजन संधि होती है। तत्धन में, तत्धन में क्या बनाता है, तन्मय। अगर पहले में हलंत लग गया है इसलिए क्या हो जाती हैं, व्यंजन संधि हो जाते हैं। यानी 26 नंबर का उत्तर क्या होते हैं, ए हो जाते हैं। क्वेश्चन नंबर 27, 27 नंबर का उत्तर आपको देखना है। पवन में कौन सी संधि है? अच्छा, पवन में संधि आपको पूछा गया है, तो पवन में आप देखिए, पवन में क्या होता है, पो धन अन क्या होता है, पवन होता है। पो धन अन, यहां से क्या मिल जाते हैं, ओ मिल जाते हैं, बच क्या जाता है प। यहां से क्या मिल जाते हैं, अ, बच क्या जाता है अ। ओ और अ मिलकर के क्या बनाता है, अव बनाता है। तो प में अ मिल गया तो प, ये व और ये न हो जाता है। अतः ये क्या हो जाएंगे, पवन हो जाएंगे। और पवन में कौन सी संधि होती है, अयादि संधि होती है। ठीक है, ये अयादि संधि का उदाहरण है। इसी प्रकार से हवन में भी हो धन अन हवन भी होता है, ये आपके अयादि स्वर संधि के ही उदाहरण होते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर 28 पर आइए। 28 नंबर का कहते हैं परमानंद में आपको समास बताना है।
शब्द क्या है? परमानंद है। परम आनंद की बात है, आनंद कैसा है? परम है, यानी अच्छा है। तो इसमें हमेशा मैंने बताया, अगर विशेषण विशेष्य का कोई युति बनता है तो वहाँ पर क्या हो जाएगा? कर्मधारय समास हो जाएगा। और इसमें भी क्या हो जाता है? कर्मधारय समास हो जाता है। चलिए अगले प्रश्न की तरफ हम बढ़ते हैं और प्रश्न नंबर 29 पर आ जाते हैं। 29 नंबर का प्रश्न वर्तनी शुद्धिकरण से रिलेटेड है। निम्नलिखित में शुद्ध वर्तनी वाला शब्द आपको बताना है, यानी आपको शुद्ध वर्तनी का चयन करना है। बहुत सारे स्थानों पर पूजनीय, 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 पूजनीय आपको जैसे भी लिखा रहता है, बहुत सारे स्थानों पर आपको पूजनीय ऐसे मिल जाएगा। बहुत लोग लिख देते हैं और ये समझते हैं मैं ये विशुद्ध रूप से लिख रहा हूं, लेकिन वह गलत होते हैं। पूजनीय शब्द होता है और पूजनीय शब्द सही होता है। या तो आप पूज्य लिखिएगा और नहीं तो पूजनीय लिखिएगा। पूजनीय शब्द क्या होते हैं? गलत होते हैं। अतः आप जो पूजन करने योग्य हो उसे हम पूजनीय कहते हैं और ये आपके क्या होते हैं? वर्तनी शुद्धिकरण की दृष्टि से ये सही हो जाते हैं। चलिए अगले प्रश्न की तरफ हम बढ़ते हैं और प्रश्न नंबर तीस, तीस पर हम आते हैं। प्रश्न नंबर तीस में क्या कहते हैं? कोरोना का कहर छाया हुआ है। वर्तमान में तो बड़ा ही तबाही मचा दिया है, इसी के कारण सारी अस्त व्यस्त व्यवस्थाएं हो गई हैं। अब इसमें क्या कहा जाए, किसको कहा जाए, किसको दोषी बनाया जाए, किसको ना बनाया जाए, बस इतना मानिएगा कि ये हम लोगों के युग का एक महान त्रासदी आप बोल दीजिए है कि जिसमें बहुत सारे लोगों को हम लोगों ने खो दिया है और इसको सोच करके एक बार दिल दहल जाता है कि कितने साथी ऐसे चले गए कि क्या बताएं। तो बहुत सारे ऐसे छात्र भी और छात्राएं भी हैं जो जिनका आया कि कोरोना हुआ है, कोविड से वो ग्रसित हैं। ईश्वर सबको स्वस्थ करें, सबको दीर्घायु बनावें। मैं सिर्फ इतना ही कहना चाहता हूँ कि अब इसका चैन किसी प्रकार से टूटे ताकि सभी लोग स्वच्छंद रूप से, स्वतंत्र रूप से अपने दिनचर्या में लगें, अपने जीवन की गति को वह आगे बढ़ावें। ईश्वर से बस यही प्रार्थना है। आपको इस बताना है कोरोना का कहर छाया हुआ है, इसमें कौन सा वाक्य है? कोरोना का कहर छाया हुआ है, इसमें आपको वाक्य बताना है कौन सा वाक्य है, सरल वाक्य है कि मिश्र वाक्य है, संयुक्त वाक्य है। तो ये सरल वाक्य है, यानी ये साधारण वाक्य होता है, ठीक है। मिश्र वाक्य और संयुक्त वाक्य नहीं है, इसके पहचान के नियम अलग होते हैं, इस पर हम कभी डिटेल से आपसे बात कर लेते हैं। आज प्रश्नोत्तरी श्रृंखला में है तो थोड़ा सा मैं इस पर फोकस कर रहा हूं।
चलिए अगले प्रश्न की तरफ हम बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, किस समूह में सभी सर्वनाम प्रश्नवाचक हैं? यानी प्रश्न सर्वनाम कितने प्रकार के होते हैं? छह प्रकार के। सर्वनामों की संख्या कितनी होती है? ग्यारह होती है। और ये कहते हैं सर्वनाम कौन सा प्रश्नवाचक समूह है, यानी पूरा सर्वनाम कौन सा प्रश्नवाचक का समूह है। तो कौन, क्या, किसने, आप ये देख रहे हैं कौन भी प्रश्नवाचक सर्वनाम है, क्या भी है और किसने भी है, यानी विकल्प ए ही आपके क्या हो जाते हैं, सही हो जाते हैं, यानी विकल्प ए ही सही हो जाते हैं आपके, और ये उत्तर आपका सही हो जाता है। चलिए अगले प्रश्न की तरफ हम बढ़ते हैं और अगला प्रश्न कहता है बत्तीस नंबर का क्वेश्चन क्या कहता है। बत्तीस नंबर का क्वेश्चन ये कहता है कि हिंदी साहित्य सम्मेलन कहाँ है। आपको बताना है हिंदी साहित्य सम्मेलन, ये हिंदी साहित्य का सम्मेलन होता रहता है, तो हिंदी साहित्य का सम्मेलन कहाँ पर स्थापित है? तो आपके प्रयागराज में हिंदी साहित्य सम्मेलन है। ठीक है, इसका उत्तर क्या हो जाता है? बी हो जाता है। अगले प्रश्न की तरफ हम बढ़ते हैं और क्वेश्चन नंबर तैंतीस पर हम चलते हैं। तैंतीस नंबर का क्वेश्चन ये कहता है कि यानी ये अलंकार से रिलेटेड है, सोहत ओढ़े पीठ पर श्याम सलोने गात, मनो नीलमण शैल पर आतप परियो प्रभात। आपको इसमें बताना है कि कौन सा अलंकार है, तो आपको पता है जिस अलंकार में मनुमानो जनुजानो जनहो आदि आते हैं, यानी साधारण रूप में, तो आप समझिएगा उसमें कौन सा अलंकार होगा, उसमें उत्प्रेक्षा अलंकार हो जाएगा। यानी इसमें कौन सा अलंकार है, उत्प्रेक्षा अलंकार होगा। उपमा अलंकार में आपको पता है कि क्या होता है, सासी सर समाधि आते हैं तो वहां पर उपमा अलंकार होता है, तो इसका उत्तर क्या हो जाते हैं, डी सही हो जाते हैं। चलिए अगले प्रश्न की तरफ हम बढ़ते हैं और अगला प्रश्न क्या कहते हैं, क्वेश्चन नंबर चौंतीस पर हम आते हैं। चौंतीस नंबर का क्वेश्चन कहता है सोरठा छंद में प्रत्येक चरण में कितनी मात्राएं होती हैं। क्वेश्चन नंबर चौंतीस, सोरठा छंद में प्रत्येक चरण में कितनी मात्राएं होती हैं, आपको बताना है। तो सोरठा और रोला में ये दोनों में ग्यारह ग्यारह मात्राएं होती हैं, ग्यारह ग्यारह और तेरह तेरह मात्राएं होती हैं, अतः ग्यारह तेरह होती हैं। तो सोरठा और रोला की अगर हम मात्रा के रूप में करें, सोरठा प्लस रोला, इन दोनों में क्या है, ग्यारह और तेरह पर यति होता है, ग्यारह और तेरह पर यति होता है।
यानी ये दोनों मात्राओं की दृष्टि से बराबर होते हैं, लेकिन पहचान में अलग-अलग हो जाते हैं। आपको ये पहचान में आ जाएगा कि कौन सोरठा है कौन रोला है, ये आसानी से आप निकाल लेते हैं। मैं ऐसा इसको, चूंकि इसमें बड़ा डिस्क्राइब करने का समय नहीं है कि पुनः लिख करके आपको बताया जाए, लेकिन आसानी से समझ में आ जाता है कि ये रोला होगा और ये सोरठा होगा, या ये सोरठा नहीं होगा, ये रोला ही होगा, या ये रोला ही होगा, सोरठा नहीं होगा। तो आप इसको भी एक सममात्रिक छंद है, एक अर्ध सममात्रिक छंद है, इससे मतलब नहीं है, लेकिन फिर भी आपको पहचानना आवश्यक होता है। पहचान हम आपको डिटेल से बताते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 35 पर हम आते हैं। 35 नंबर का क्वेश्चन क्या कहते हैं? 35 नंबर का क्वेश्चन कहते हैं अन्वेषण का शुद्ध संधि विच्छेद आपको बता। अच्छा, अन्वेषण का आपको संधि विग्रह करना, संधि विच्छेद करना है, और संधि विच्छेद में आपको बताना है अन्वेषण में। तो अन्वेषण में इसमें अन्वेष धन ड़ ये नहीं होगा, अन्वेधन इसमें भी नहीं हो रहा है, अनु अनुधन वेषण ये भी नहीं हो रहा है, अनुधन एषण ये क्या हो जाएगा, हो जाएगा। तो अनुधन एषण क्या हो जाएगा, इससे यहाँ से क्या मिल जाएगा, उ मिल जाएगा, और यहाँ से क्या मिल जाएगा, ए मिल जाएगा, और ये दोनों मिलकर के वे का निर्माण कर देंगे, और ये बच जो जाएगा उसी को आप सीधा सीधा उतार दीजिएगा, तो ये क्या हो जाएगा, अन्वेषण हो जाएगा। हम बहुत ही डीप डीप में जा करके संधि को बताते हैं, अतः आप लोगों को ये बातें पता भी होंगी और क्लियर भी होगा। तो चलिए अगले प्रश्न की तरफ हम रुख करते हैं और क्वेश्चन नंबर हम चलते हैं 36 पर चलते हैं। 36 नंबर, 36 नंबर का प्रश्न ये कहता है कि शौरसेनी अपभ्रंश से किस उपभाषा का विकास हुआ है। आपको बताना है कि शौरसेनी अपभ्रंश से किस उपभाषा का विकास हुआ है। यानी आपको बोलियां जो हैं ये पांच उपभाषाओं में विभाजित हुई हैं, इन्हीं बोलियों में से आपसे पूछा भी जाता है। तो शौरसेनी अपभ्रंश है और शौरसेनी अपभ्रंश से पश्चिमी हिंदी का विकास होता है। शौरसेनी अपभ्रंश से किसका? पश्चिमी हिंदी का विकास होता है, और इसी पश्चिमी हिंदी में खड़ी बोली आपकी शामिल होती है। इसी में ब्रजी शामिल होती है, बुंदेली शामिल होती है, कन्नौजी शामिल होती है, दक्षिणी शामिल होती है। दक्षिणी कितने? एक दो तीन चार पाँच, हाँ और एक शामिल इसमें होता है बांगरू शामिल होता है, इसमें छह शामिल होता है। बांगरू को ही हम हरियाणवी कहते हैं, ठीक है, यानी इसमें छह शामिल होती हैं। तो शौरसेनी से पश्चिमी हिंदी का निष्पन्नीकरण होता है, यानी इसका उत्तर क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर सैंतीस पर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर सैंतीस क्या कहते हैं, उपसर्ग का प्रयोग कहाँ होता है? तो आप जानते हैं उपसर्ग हमेशा पहले यानी आदि में, और प्रत्यय जो होता है वह अंत में लग जाए, लगाए जाते हैं यानी बाद में लगाए जाते हैं। तो उपसर्ग का प्रयोग शब्द के आदि में होता है यानी पहले होता है। अतः उत्तर आपका क्या हो जाते हैं, ए सही हो जाते हैं। इसमें न मध्य में न अंत में, इनमें से कोई नहीं, ऐसा नहीं है, यानी इसका उत्तर क्या हो जाते हैं, ए हो जाते हैं। चलिए अगले प्रश्न की तरफ हम बढ़ते हैं और देखते हैं कौन सा प्रश्न आता है। क्वेश्चन नंबर अड़तीस नंबर, ये भी अकर्मक क्रिया वाला वाक्य छांटिए। अच्छा, इसमें भी क्रिया से रिलेटेड है। अकर्मक क्रिया वाला वाक्य छांटिए। राजू सदा सोता, राजू सदा रोता रहता है। अकर्मक क्रिया आपको बताना है, यानी जिसमें क्रिया अकर्मक हो। राजू सदा रोता रहता है, हरीश बस पर चढ़ गया नहीं, ये तो सकर्मक क्रिया के उदाहरण आपके हो जाते हैं। कैलाश छत से गिर गया, ये भी आपके सकर्मक क्रिया के उदाहरण हो जाते हैं। सतीश ने केले खरीदे, क्या खरीदे, केले खरीदे, कौन खरीदा, सतीश, यानी ये भी आपके सकर्मक क्रिया के उदाहरण हो जाते हैं। इसलिए यहाँ पर आपको क्या हो जाते हैं, अकर्मक क्रिया का ये उदाहरण हो जाता है। राजू सदा रोता है, रोना जो है ये अकर्मक क्रिया का उदाहरण है, इसलिए यहाँ पर क्या हो जाएगा, ये अकर्मक क्रिया का वाक्य हो जाएगा, यानी उसका उत्तर ए आपका सही हो जाता है। चलिए अगले प्रश्न की तरफ हम बढ़ते हैं और प्रश्न नंबर उनतालीस क्या कहते हैं, उनतालीस नंबर कहते हैं कि संवैधानिक दृष्टि से हिंदी भारत की भाषा है, यानी संविधान में इसके पहले एक क्वेश्चन और आया था, इसी में जो आपको भारत की भाषा से रिलेटेड संवैधानिक दृष्टि से भा, हिंदी भारत की भाषा है, क्या है, मातृभाषा है, जनभाषा है, राष्ट्रभाषा है, राजभाषा है। आपको इसके बारे में मैं इसके पहले भी बताया था कि संविधान के भाग सत्रह के अंतर्गत ठीक है, हिंदी को क्या किया गया? राजभाषा घोषित किया गया। राजभाषा कब घोषित किया गया? 14 सितंबर उन्नीस सौ उनचास को। 14 सितंबर उन्नीस सौ उनचास को हिंदी को क्या घोषित किया गया? राजभाषा घोषित किया गया। अतः आपकी हिंदी क्या है? राजभाषा हो जाती है। तो हिंदी के बारे में कभी अगर ऐसा पूछता है कि हिंदी हमारी क्या है, तो आप बताएंगे हिंदी हमारी राजभाषा है, न कि राष्ट्रभाषा। चलिए अगले प्रश्न की तरफ हम बढ़ते हैं और आज का ये अंतिम क्वेश्चन है, यानी ये हमारा लास्ट प्रश्न है और ये प्रश्न अलंकार से रिलेटेड है। पीपर पात सरिस मंडोला में अलंकार बताइए। आपको बताना है कि पीपर पात सरिस मंडोला यानी जिस प्रकार से पीपल का पत्ता डोलता है यानी हिलता है, वैसे हमारा मन भी हिलता है यानी डोलता है। मंडोले मेरा तंडोले दिल का हुआ करा दे, ऐसा भी ये गाना भी है। तो पीपर पात सरिस मंडोला, तो आपको इसमें बताना है कि पीपर पात सरिस मंडोला, तो मैंने बताया कि हमेशा उपमा अलंकार में सा सी सरिस सम जो आते हैं तो वहां पर उपमा अलंकार हो जाता है। अतः यहाँ पर भी क्या हो जाएगा? उपमा अलंकार हो जाएगा और इसके उत्तर क्या हो जाएंगे? सी हो जाएंगे। ठीक है, ये आज की हमारी श्रृंखला रही और इस श्रृंखला में हमने आप लोगों के लिए 40 प्रश्न लिया और ये आशा करते हैं आपको अच्छी तरीके से ये बातें समझ में आई होंगी। मैंने कुछ व्याख्या करने का थोड़ा बहुत प्रयास किया है कि थोड़ी बहुत व्याख्या के माध्यम से भी आपको रूबरू कराता चलूं ताकि आपको थोड़ा समझने में आसानी हो जाए। तो ठीक है, और देखिए जब भी टेस्ट की प्रक्रिया होती है, यानी टेस्ट ये मत सोचिए कि UPSI के लिए हम पब्लिक लेते हैं तो बस UPSI वाले देखें, बाकी अन्य छात्र ना देखें। देखिए क्वेश्चंस किसी का भी अगर आता है तो सारे लोग आप लोग देखिए, ऐसा नहीं है कि केवल आप केवल UPSI वाले ही देख सकते हैं, अन्य कहीं नहीं पूछा जा सकता है। टेट, सी टेट, एस टेट, कहीं पर लेखपाल, पुलिस, कहीं पर यह पूछा जा सकता है और क्वेश्चंस आपको जानकारी होनी चाहिए। स्पेशली आज हम UPSI के लिए, लेकिन क्वेश्चन तो क्वेश्चंस कहीं पूछे जा सकते हैं। ठीक है, तो ढेर सारी शुभकामनाएं हैं आप लोगों को, ढेर सारा प्यार है, ढेर सारा आशीर्वाद है कि ईश्वर करें कि आपका दिन और आपका जीवन हमेशा स्वर्णमयी रहे, सुखमयी रहे। धन्यवाद।